भावे और बेहनों, सो साल में आई सबसे बड़ी महामारी में, हमारी सरकार गरीबों को मुप्त राशन के लिए दो लाग साथ हजार करोर रुपे खर्च कर चुकी है। अगले छे मेने में इस पर असी हजार करोर रुपे और खर्च किये जाएंगे। जो पहले की जनता की कमाई को लूट लेते थे, वो जनता की कमाई से अपनी प्तिजोरी भर लेते थे, वो आज भी इस योजना के लिए कुछ न कुछ हलका भूलका मजाक उड़ाना, जूट फैलाना, धम फैलाना, करते ही रहते हैं। मैं आज देश को एक जानकारी देना चाहता हूँ, आप भी इसे ध्यान से सुनिएगा। साथियों जब इन लोगों की सरकार थी, तो इन्होंने गरीबों के राशन को लूटे लेक लिए, अपने चार करोड, इस चार करोड आकड़ा बहुत बड़ा होता है, चार करोड फर्जी, ऐसे ही जो नाम पैदा ही नहीं हुए, जिनका जन्म नहीं हुआ, ऐसे हैं नाम चार करोड कागजों में तैनाद कर दिये थे, इन चार करोड फर्जी लोकों के दाम से राशन उठाये जाता था, बाजार में पिछले रास्ते से बेचाये जाता था, और उसके पैसे इन लोकों के काले कारणा में, काले खातों में पहुँच जाते थे, 2014 में सरकार में आने के बाद से ही हमारी सरकार ने इन फर्जी नामों को खोजना शुरू किया और इन्हें राशन के लिश्ट से हटाया ताकि गरीब को उसका हक मिल सके आप सोचिए पहले के समय में ये गरीबों के मूँ से निवाला चीद कर कितने हजारों करों रुपिये हर महिने लूट रहे थे हमने राशन की दुकामों में आदूनिक मशीने लगा कर ये भी सुनिशित किया कि राशन की चोरी ना हो पाए आप सबको पता होगा ये जो मशीन लगानार का हमने अभियान तलान है उसकी भी इन लोगों ने मजाग उड़ाई थी क्यों क्योंकि उनको मालूम था कि मशीन आएगा लोग अंगूठे की चाप लगाएंगे तो सच का सच चलेगा और इसको रोकने के लिए ऐसी ऐसी हवा यहां तक कह दिया कि राशन लेने जाएंगे और अंगूठा लगाएंगे तो कोरोना लग जाएगा ऐसे ऐसे जुट फैलाए हमारी सरकार ने इन सब का फर्जी खेल बन करा दिया इसलिए लोग तील मिलाए हुए हैं आप कलपना कर सकते हैं कि अगर राशन की दुकानों मे पारदर सिता नहीं आती यह चार करोड फर्जी नाम नहीं हटाए गए होते तो कोरोना के इस संकट में गरीबों का क्या हाल होता है गरीबों के लिए समर्पीत भाजपा की सरकार दिन रात गरीबों के लिए काम करती है भाई और बैनों हमारा प्रयास है कि आजहांदी के अमरित काल में हम मुल्द सुविधाओं को हर लाभार्थी तक तेजी से पहुँचा सके ऐसे ही काम के बल पर हम योजनाओं के सेचुरेशन यानि हर योजना के सत प्रतिशत लाभार्थी तक पहुँचाने के संकल पर काम कर रहे हैं गाउं में जिस योजना का जो लाभारती होगा, हित धारक होगा, उसको उसका हग उसके घर तक पहुँचना चाहिए, इसके लिए हम लगे हुए हैं। सैचुरेशन के इस लक्ष का सब से बड़ा लाभ ये हैं कि कोई गरीब योजनाओं के लाभ से छुटेगा नहीं, सरकार सब तक पहुँचेगी, इससे भेदभाव के संभावना नहीं बचेगी, प्रसाचार के संभावना नहीं बचेगी, आज समाज में आखरी पंक्ति में बैठे वेक्ति को भी लाभ देने की नीती हो, नियत हो, तो सब का साथ भी होगा, सब का विकास भी होगा।